तो आखिरकार पठान मूवी का ट्रेलर जो है वो रिलीज़ कर दिया जाता है और जैसे ही ट्रेलर रिलीज़ होता है तो सब तो उसके सपोर्ट और उसको बायकॉट करने की दो टीम बन जाती हैं ट्विटर के ऊपर, बायकॉट पठान और I support Pathaan जैसे ट्वीट जो है वो ट्विटर के ऊपर मतलब चलने स्टार्ट हो जाते हैं, ट्रेंडिंग में वो रहना स्टार्ट हो जाते हैं। वैसे इसका बायकॉट स्टार्ट होना या फिर इसका विरोध करना तब से स्टार्ट हो गया था जब इस मूवी का नाम सामने आया था, पठान मूवी का नाम सामने आया था, इसका एक टीजर बताया गया था, तब से इस मूवी का मतलब बायकॉट जो है वो स्टार्ट हो गया था। और इस बायकॉट ने और ज़्यादा तेज तेजी या तब पकड़ी जब इस मूवी का एक गाना आता है जिसका नाम होता है बेशरम, जहां पर दीपिका पादुकोण ने एक केसरिया रंग की बिकनी पहनी होती है और वहां पर उस पे उस गाने को बेशरम रंग ऐसा नाम दे दिया जाता है, तो लोग उसको फिर रंग से धर्म के आधार पर जोड़ लेते हैं और फिर इसको फिर बायकॉट करना स्टार्ट कर देते हैं। यार मुझे इसमें कोई लॉजिक नहीं लगा कि यार ये चल क्या रहा है, बिना वजह की चीज़ें ऐसे दिखा रहे हो, बॉयकॉट करने लग रहे हो, मुझे उनसे कोई मतलब ही नहीं है। अगर ट्रेलर अच्छा है उसके बारे में बात करेंगे, ट्रेलर में जो कमियां हैं उसके बारे में बात करेंगे, और मूवी जब आएगी, जब इसको देखेंगे क्या अच्छा लगा क्या बुरा लगा, तब वहां पर उसके बारे में बात करेंगे। देखो अपन को सीधा सा फंडा है, अगर मूवी अच्छी है उसमें एंटरटेनमेंट मिल रहा है तो भैया हम एंटरटेनमेंट लेंगे। साफ सुथरी होनी चाहिए, किसी के धर्म के ऊपर या किसी की जाति के ऊपर ऐसा कोई मतलब प्रहार करती हुई ना हो, कल्चर के ऊपर प्रहार करती ना हो। खैर मूवी का जो ट्रेलर आया है उसके ऊपर डिस्कस कर लेते हैं कि इस ट्रेलर में हमें क्या नया देखने को मिला है। देखो ट्रेलर में ऐसा कुछ नया तो मैं नहीं कह सकता कि हमें यूनिक चीज़ देखने को मिली, ऐसा कुछ भी नहीं है। सिंपल सी कहानी, या फिर कहें कि हमने कितनी बार ऐसी कहानियां देखी हुई हैं कि भाई इंडिया के ऊपर हमला होने वाला है, अब एक एजेंट को इंडिया से बाहर भेजा जाएगा और इंडिया के बाहर ही वो मतलब उससे निपट लेगा जो भी इंडिया के ऊपर हमला करने वाला है। मैं सोच रहा था यार राइटर को बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी पड़ी कहानी के ऊपर, बस एक हमला प्लान करवा देते हैं भारत के ऊपर और उसको बचाने के लिए फिर एक एजेंट भेज देते हैं, लो भाई साहब बन गई कहानी। मतलब कितनी बढ़िया कहानी है ना। वैसे मैं एक झूठी उम्मीद बनाने की कोशिश कर रहा हूँ कि यार जब ये मूवी आएगी तो शायद इसके अंदर स्टोरी हमें थोड़ी अलग देखने को मिली जो हमें ट्रेलर में देखने को ना मिली। खैर मूवी में जो सीन दिखाए हैं, मतलब कि मूवी के जो ट्रेलर में जो हमें सीन देखने को मिले, अब लोग उसको भी कंपेयर कर रहे हैं कि ये जो सीन है वो मिशन इम्पॉसिबल की जो मूवी है उससे लिए गए हैं। अब ऑब्वियसली यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने इस मूवी को देखने, इस मूवी का ट्रेलर देखने के बाद चीज़ें छांटनी शुरू कर दी हैं कि ये नकल है हॉलीवुड की, इस मूवी से इस सीन को लिया गया है। वैसे अगर कुछ ओरिजिनल बॉलीवुड के पास होता तो ऑस्कर अवार्ड में जैसे golden globe award RRR movie के सॉन्ग को, ओरिजिनल सॉन्ग को इनके नाम पे दिया गया है, वैसे कुछ बॉलीवुड को भी मिल जाता। खैर वहाँ पर ऑस्कर में अभी तक ऐसा कुछ नकल के आधार पर कोई अवार्ड स्टार्ट नहीं किया गया, वरना शायद हर बार बॉलीवुड इसमें टॉप ही कर रहा होता। तो शाहरुख खान पूरे चार साल बाद जीरो मूवी उनकी लास्ट आई थी, उसके बाद अब इस मूवी में नजर आने वाले हैं। फैंस जो है वो काफ़ी ज़्यादा खुश हैं, मरने के लिए उतावले हो रहे हैं कि ये मूवी आए और इसको देखे और वो मरे, मतलब कि इसको देखने के लिए उतावले हो रहे हैं। तो शाहरुख खान अपने लंबे लंबे बालों के साथ बॉडी शोडी दिखाते हुए, डांस करते हुए देश को बचा रहे हैं किसी दूसरे ही देश में, पता नहीं वो कौन है, किसने आतंकवादी का हमला जो है वो भारत के ऊपर प्लान कर रखा है। ब्लैब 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 जो भी होगा वो तब हम बात करेंगे जब मूवी जब एक्चुअल में आ जाएगी थिएटर्स में। खैर देखो, मूवी का ट्रेलर जो मैंने देखा है मुझे इतना कुछ खास फील नहीं हुआ कि इसमें बहुत यूनिक चीज़ है, इसकी स्टोरी बहुत बढ़िया है या फिर हमें इसके अंदर डायलॉग बहुत अच्छे देखने को मिल रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी फील नहीं हुआ या एक्साइटमेंट बिल्कुल भी नहीं हुआ कि यार बहुत बढ़िया है मूवी जाने वाली। ये ये मेरे दिल से आवाज़ है यार, शायद आपको ये मूवी का ट्रेलर देखने के बाद आपको अलग फील हो सकता है। नो डाउट मूवी की जो प्रोडक्शन वैल्यू है वो काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि आप इसके अंदर जैसे सीन देख रहे हैं, वीएफएक्स देख रहे हैं, उसमें कहीं पर भी मुझे ऐसा फील नहीं हुआ कि यार ये थोड़ी सी चीप है। डेफिनेटली उस पर काफ़ी ज़्यादा वर्क किया गया है जो मुझे थोड़ा बहुत अट्रैक्ट कर रही थी। बाकी मूवी के ट्रेलर में ऐसा कुछ भी नहीं लगा कि इस मूवी को मैं देखने जाऊं, एक्साइटमेंट या फिर कोई ऐसा सस्पेंस इस मूवी के अंदर, मूवी के ट्रेलर में नहीं लगा कि यार ये बहुत अलग चीज़ ही चीज़ हमें देखने को मिल रही है। एक ट्रेलर और देखा था, नेटफ्लिक्स पे वो मूवी आने वाली है, मिशन मजनू करके शायद ऐसी है, जिसमें सिद्धार्थ मल्होत्रा जी वो मेन रोल के अंदर में नजर आएंगे। तो वहाँ पर भी वही है, भारत के ऊपर हमला होने वाला है, वो पाकिस्तान जाएंगे। तो यार ऐसे सेम कॉन्सेप्ट की मूवी हम पता नहीं कितनी बार देख चुके हैं, तो यहाँ पर इस चीज़ को देख रहे हैं दोबारा से, तो उसका लॉजिक क्या बनता है मुझे ये समझ में नहीं आ रहा। खैर मूवी का ट्रेलर देखकर मैं इस आधार पर तो नहीं कह सकता कि मूवी कैसे होने वाली है। वो जब मूवी आएगी तब वहाँ पर बात करेंगे कि देखने लायक है या नहीं है, इसके ऊपर पैसे लगाए जाएँ कि नहीं लगाए जाएँ, वो तब बात करेंगे। एडवांस बुकिंग डेफिनेटली इस मूवी की स्टार्ट कर दी गई है। वैसे ही एडवांस बुकिंग का नया ही फंडा स्टार्ट हो गया। खैर अगर आप लोगों ने ट्रेलर देखा है, ऑब्वियसली वो तो देख लिया होगा क्योंकि ट्रेंडिंग में चल रहा है, तो अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर लिख देना। आप देखो यार, मैंने अपने विचार आपके सामने रखे हैं, आप अपने विचार अच्छी भाषा में नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, गाली गलौज करने की जरूरत है नहीं, वैसे आते तो वैसे कुछ भी नहीं है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।